भाई विवियन डिसेना के सपोर्ट में आ चुकी हैं गौहर खान। जी हाँ गौहर खान ने लिखा है कि he is such a honest and sweetheart. वाकई में देखो विवियन का जो गेम है ना वो भले ही मेकर्स आजकल कम दिखा रहे हों, भले ही ईशा के चक्कर में उसको करण से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई हो, लेकिन इंसान बुरा नहीं है विवियन, ये हम मान सकते हैं। हाँ, थोड़ा रूड उसकी आवाज़ लगती है जब वो बोलता है तो, लेकिन वो रूडनेस भी सभी के साथ नहीं है। उसका एक जोनर है जहाँ पे वो थोड़ा सा रूड साउंड कर सकता है, जैसे कि चाहत के साथ, चाहत के साथ डे वन से ही उसका बॉन्ड नहीं है तो नहीं है, और उसके लिए वो हमेशा ही रूड साउंड करता रहेगा जब भी वो बात करेगा। और इसमें देखो कोई बुराई नहीं है, हम इंसान हैं, हम किसी को पसंद करते हैं, किसी को नापसंद करते हैं, और जब हम पसंद करते हैं तो उसके लिए जो हमारी टोन होती है और जिसको हम नापसंद करते हैं उसके लिए हमारी जो टोन होती है, इसमें अंतर तो होता ही है। करणवीर के साथ एक उसका है लव हेट रिलेशनशिप, और वो भी बहुत क्लियरली नज़र आता है, और वो बढ़ा इसलिए, इतना भी नहीं बढ़ता वो, लेकिन बढ़ा वो इसलिए क्योंकि ईशा उस टीम में है जिस टीम में विवियन है, और ईशा कंटिन्यू करण ऐसा है, करण वैसा है, करण लीचड़ है, करण चीप है, करण ऐसी हरकत करता है, करण वैसी हरकत करता है। और देखो जब आप कंटिन्यू किसी के साथ बैठ के एक ही बात को रिपीट मोड पे यानी कि लूप पे चलाते रहते हो ना, तो वो सामने वाले के दिमाग में वो चीज़ कहीं ना कहीं एंटर कर जाती है, और विवियन के दिमाग में भी ये चीज़ एंटर कर गई, और अभी उन दोनों की जो बॉन्डिंग है वो थोड़ी सी अप डाउन दिख भी रही है। तो विवियन है तो एक अच्छा इंसान, सच्चा इंसान, इसमें कोई डाउट नहीं है, और इसी की तारीफ गौहर खान ने भी करी है कि he is such a sweet person. तो चलिए आप बाकी लिखिएगा आपको क्या है कहना विवियन डिसेना के बारे में, पर्सनालिटी के बारे में विवियन डिसेना की, कि क्या उसकी जो पर्सनालिटी है वो आपको भी चार्मिंग लगती है, जहाँ पे वो एक स्वीट पर्सनालिटी की तरह उभर के सामने आ रहा है। हालांकि मेकर्स उसके गेम को थोड़ा सा पंप करें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि ऑब्वियसली अभी विवियन भी थोड़ा सा फंसा हुआ सा दिख रहा है, उसको भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हो क्या रहा है, उसको भी थोड़ा ना एक क्लैरिटी की ज़रूरत है। बिग बॉस उसको भी थोड़ा कन्फेशन रूम में बुलाएं और कुछ चीज़ों में क्लैरिटी दें ताकि वो अपने गेम को आगे और भी ज़्यादा इन्हेंस कर सके।